So hello dear students, welcome to the Indian Advance Studies. इस वीडियो में आज हम यहाँ पर देखने वाले Bihar Agricultural University के बारे में। आप एडमिशन कैसे ले सकते हो, आपकी Eligibility क्या सेट किया गया है, कितना स्कोर कार्ड वैलिड रहेगा तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो, एलिजिबल हो अप्लाई करने में, ठीक है। और भी सारी चीज़ें होंगी जिस चीज़ के बारे में हम यहाँ पर इस वीडियो में देखने वाले हैं, चलो देखते हैं। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Bihar Agricultural University. ओके, तो Application Form को जल्दी रिलीज़ कर दिया जाएगा। Application Form फिल करने के लिए ऑनलाइन मोड से डेट, Eligibility, पैटर्न, Syllabus के बारे में भी यहाँ पर आप देखने वाले इस वीडियो में। ओके, सो यहाँ पर आपको पता चल गया होगा, यहाँ पर लिखा हुआ है PG एंड Ph.D courses के लिए यहाँ पर क्या कर दी जाएगी, Application Form को रिलीज़ की जाएगी। अभी रिलीज़ नहीं की गई, आप की तो जल्दी जाएगी। Bihar Agriculture University is, is a state level का यूनिवर्सिटी है जो यहाँ पर लिखा हुआ है, Bhagalpur में, Bihar में ही है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि बहुत सारी चीज़ों के बारे में यहाँ पर बताया गया है। इसका एक्ट क्या है, 1956 है, और भी सेक्शंस वगैरह यहाँ पर जिसके थ्रू यहाँ पर रिलीज़ होती है, यूजीसी के थ्रू यहाँ पर होती है। अब यहाँ पर आप देखेंगे जो भी डिग्री वगैरह आप अप्लाई करने हैं, जिन बच्चों को भी इंटरेस्टेड अप्लाई करने में, वो चाहते हैं एडमिशन देना, तो उसके लिए यहाँ पर कुछ प्रोसेस है, प्रोसेस कंप्लीट करनी पड़ेगी, समझना पड़ेगा किस तरह से क्या होगा, तो आपको काफ़ी ईजी पड़ेगा, जो ईजी वे में आपको समझ में भी आ जाएगा, ठीक है। मैं आपको बताता हूँ, चलिए देखते हैं, स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ आपके यूनिवर्सिटी का नाम है Bihar Agricultural University. कौन सा कोर्स आपको ऑफर कर रहा है, इंजीनियरिंग, पी साइंस वगैरह सारी चीज़ें, PG और Ph.D। Application mode online mode से, ऑफिशियल वेबसाइट आपको देखने को मिल जाता है यहाँ पर, और हेल्पलाइन नंबर वगैरह भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। एड्रेस वगैरह आप चाहिए तो कॉलेज का सब कुछ यहाँ पर है, ठीक है। Bihar Agriculture University importance date क्या है उसका, candidate must check the important date to apply for Bihar agriculture. अगर आप PG और Ph.D के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपका इवेंट यहाँ पर देखने को मिलता है। कौन सा इवेंट, Application Form कब स्टार्ट किया जाएगा, लास्ट डेट क्या Application Form स्टार्ट करने का, application of download admit card, date of examination, declaration of result, date of counselling, सारी चीज़ें यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। आप यहाँ पर देख सकते हो Application Form के बारे में, जिसमें लिखा हुआ है सारी चीज़ें के बारे में कि कितना कहाँ पे किस तरह से Application Form आपको कहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट पर मिलेगा। यहाँ पर आप क्लिक करते हो तो एक न्यू टैब ओपन होता है जिसका Application Form के बारे में ही इस टैब पे सब कुछ देखने को मिलेगा, कब कैसे कहाँ से फिल कर सकते हो, क्या क्या प्रोसेस होते हैं, किस तरह से स्टार्ट करोगे ऑनलाइन मोड पे, बट कहाँ पे जाना पड़ेगा, उसका लिंक क्या है, हर एक चीज़ के बारे में यहाँ पर आपको पता चलेगा। आप कौन से डॉक्यूमेंट्स आपके लिए चाहिए होता है, टेंथ के, ट्वेल्थ के, passing certificate, scan, signature, valid ID, photo number, सारी चीज़ें यहाँ पर लिखा हुआ है। Application Form के फ़ीस आप ऑनलाइन मोड से पे कर सकते हो, क्रेडिट कार्ड यूज़ कर सकते हो, debit card, UPI, net banking वगैरह सारा चीज़ें। एक बार अगर आप पे कर देते हो दोबारा आपको रिफंड नहीं होगा, आपको पैसा नहीं मिलने वाला है, ठीक है। उसके बाद आप Eligibility क्या है, अप्लाई करने से पहले तो आपको Eligibility पता होना चाहिए। पहले स्टूडेंट्स को चेक जरूर करना चाहिए कि आपकी Eligibility क्या सेट किया गया इन्होंने, तो आप एलिजिबल हो पाओगे। आपकी नेशनलिटी क्या चाहिए, इंडियन सिटीजन से रहोगे ना तो आप, आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो, जो भी वो लड़का लड़की हो। जेंडर, यहाँ पर सारे जेंडर के लिए यहाँ पर एडमिशन है, ले सकते हो कोई भी। क्वालिफिकेशन यहाँ पर बोला गया ट्वेल्थ क्लास कंप्लीट हो रहनी चाहिए। परसेंटेज यहाँ पर कितना चाहिए, मिनिमम फिफ्टी परसेंट यहाँ पर मार्क्स चाहिए होता है तो अप्लाई करने के लिए। एज लिमिट देख सकते हैं, student must check age limit कितना, सेवनटीन ईयर कंप्लीट हो रहनी चाहिए। उससे कम रहेगा तो आप यहाँ पर एलिजिबल नहीं हो, अप्लाई नहीं कर सकते हो। तो सेवनटीन ईयर कंप्लीट हो रहनी चाहिए at the time of admission, यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपकी Eligibility क्राइटेरिया सेट किया गया है। ओके, अभी आगे क्या हम बात करते हैं, ये कुछ स्टेप वगैरह भी देख सकते हैं यहाँ पे। यू जी पी जी के लिए यहाँ पर दिया गया, ओके, पी Ph डी के लिए भी दिया गया। ओके, आप एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में डिस्कस करते हैं, जिसमें आप एग्ज़ाम पैटर्न्स देख सकते हो, सारे टॉपिक्स का जो भी रहेगा। जब भी आपका वो एग्ज़ाम काफ़ी नज़दीक रहेगा तो भी आपको एग्ज़ाम पैटर्न्स के बारे में भी पता चल जाएगा, उससे पहले ही पता चलेगा, तो आपको Syllabus और एग्ज़ाम पैटर्न्स के बारे में पता चल जाएगा, ठीक है। आप उसे प्रिपेयर करोगे, प्रिपेयर कैसे करोगे, प्रिपेयर करने के लिए एक टिप्स है, यहाँ पर टिप्स को फॉलो करो, प्रिपरेशंस काफ़ी अच्छी होगी। कितना कैसे कहाँ से स्टार्ट करनी है, कि किस तरह से स्टार्ट करनी है, क्या क्या सारी चीज़ों के बारे में याद रखनी है, ध्यान में रखनी है, हर एक चीज़ों के बारे में यहाँ पर आपको बताया गया है। It would be essential best owing five या फिर सिक्स और आपको स्टडी करनी है, जो भी यहाँ पर ये, ये स्टडी करने के लिए सबसे अच्छा जो भी एक घंटा है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ फॉलोइंग टिप्स है, गाइडलाइंस है फॉर प्रिपरेशंस के लिए, इस चीज़ को ज़रूर आपको पढ़ना चाहिए। ओके, आप एग्ज़ाम काफ़ी नज़दीक है, आपका एग्ज़ाम सपोज़ आ चुका है, आने वाला है, कुछ वन वीक या फिर टू वीक बचा हुआ है, तो यहाँ पर आपको एडमिट कार्ड चाहिए होता है उस चीज़ के लिए, तो वो आपका आईडी प्रूफ होता है, तो वो आईडी प्रूफ चाहिए बिफोर बिफोर एग्जामिनेशंस कंप्लीटेड। तो आपको एडमिट कार्ड ऑफिशियल वेबसाइट पे मिलेगा। कौन से ऑफिशियल Bihar Agriculture University के ऑफिशियल वेबसाइट पे आपका एडमिट कार्ड को रिलीज़ कर दिया जाता है। जिन बच्चों का Application Form फिल करके हो गया है, जिन बच्चों का सारा प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है, वही बच्चे यहाँ पर Application Form फिल कर सकते हैं। फिर एडमिट कार्ड उन बच्चों को चाहिए, एडमिट कार्ड कहाँ पे मिलेगा, यहाँ पर आप देख सकते हो ऑफिशियल वेबसाइट पे, वहाँ पर एडमिट कार्ड को देख सकते हो। फिर registration and click submit button, Bihar University admit card will be presented, print out after the downloading it. आपको क्या करना है, प्रिंट आउट निकाल लेनी है, फिर आपका एग्ज़ाम देने के लिए आप जा सकते हो। ये प्रोसेस आप ज़रूर पढ़ो एक बार क्या है, ठीक है। ये एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के हैं, प्रिंट आउट निकालने का प्रोसेस है। आप अपना रिज़ल्ट चाहते हो चेक करना, देखना चाहते हो तो कैसे देखोगे, किस तरह से देखोगे, तो डिक्लेरेशन सून, तो अभी डिक्लेयर नहीं किया गया, डिक्लेयर कब किया जाएगा, जो भी डेट आएगा उस डेट पे आपको चेक करनी है, ठीक है। PG Ph D courses के लिए यहाँ पर आपको पता होना चाहिए, रिजल्ट फॉर Ph डी के लिए, एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के लिए, सारी चीज़ों के लिए यहाँ पर अलग अलग डेट वगैरह है, तो उस डेट को आपको चेक करनी पड़ेगी, ठीक है।
ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हो जिन बच्चों ने रिज़ल्ट वगैरह, जिन बच्चों ने एग्ज़ाम वगैरह दिया दिया उन बच्चों को रिज़ल्ट वगैरह देखना है, कितना परसेंट आया, कैसे किए उन्होंने, सारी चीज़ें, हर एक चीज़ों के बारे में यहाँ पर आपको पता चलेगा। तो मेरिट लिस्ट में अगर उनका नाम आया जिन बच्चों का, उन बच्चों का परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है, ओके, तो उन बच्चों का भी क्या करनी पड़ेगी, काउंसलिंग प्रोसेस कंप्लीट करनी पड़ेगी। जिस काउंसलिंग प्रोसेस में क्या होता है, उन बच्चों का नाम आया था तो उन बच्चों को क्या देखनी पड़ेगी कि आप, आपको रजिस्ट्रेशन करनी होगी आपके सारे नाम से लेकर के पूरा एंड प्रोसेस तक का। फिर उसके बाद क्या करना होगा, नेक्स्ट प्रोसेस आपका होगा डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के प्रोसेस होते हैं, जो हाई स्कूल के मार्कशीट इंटर और ट्वेल्व के मार्कशीट, इंटरमीडिएट एग्जामिनेशन सर्टिफिकेट्स होते हैं, मार्कशीट, बैचलर्स डिग्री या फिर मास्टर डिग्री आपने किया है उस, उस चीज़ के भी चाहिए होते हैं यहाँ पर, डोमिसाइल सर्टिफिकेट, कैरेक्टर सर्टिफिकेट, ये सारी चीज़ें चाहिए होती हैं at the time of registration, documents verification process. फिर आपको फ़ीस वगैरह पे कर देना होगा, जिस फीस वगैरह पे आप ऑनलाइन ईजिली मोड से कर सकते हो। जो भी स्ट्रक्चर रहेगा आप देख पाओगे उसी समय। फिर आपका ये एडमिशन प्रोसेस पूरा कंप्लीट होता है, ठीक है। तो काफ़ी इजी वे है, तो इस तरह से आपको कंप्लीट करनी थी। इनमें से किसी भी प्रोसेस में अगर आपको डाउट होता है तो आप जो है डेफिनेटली कमेंट कर सकते हो। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस पेज का मैंने लिंक दिया हुआ है, आप जरूर क्लिक करके इस पेज पर आकर के चेक करिए। And thank you so much for watching my video. Thank you.